तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड वुमेन के बीच में तीसरा और फाइनल अनऑफिशियल मैच खेला जाने वाला है। टी ट्वेंटी का मैच है, रिजल्ट ऑलरेडी आ चुका है, इंग्लैंड वुमेन ऑलरेडी विन कर चुकी है। मैचेस काफ़ी ज़्यादा रिस्की रहने वाला है क्योंकि हर मैच में आपको चेंजेस होते हुए दिखेंगे दोस्तों। इस मैच में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं। सो मेरा सजेशन यही रहेगा कि केवल ग्रैंड लीग में ही खेलिएगा, स्मॉल लीग में बहुत ही कम इन्वेस्ट करिएगा या फिर ना ही खेलो तो ज़्यादा बेटर रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों अनऑफिशियल मैचेस है, बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, मेन मेन बॉलर्स ओवर भी करने नहीं आ रहे और बैटिंग भी काफ़ी नीचे करने आ रहे हैं। ग्रेस हैरिस हो चुकी है इसका एग्जाम्पल। इसके अलावा दोस्तों हैदर ग्राम, उन्होंने भी लास्ट टेस्ट में बॉलिंग करी, इसके पहले वाले मैच में नहीं करी थी। तो ऐसे काफ़ी सारे प्लेयर्स हैं जो कि हो सकता है आज आपको उतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए नहीं दिखे। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा इन्वेस्ट कर सक अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हो ठीक ठाक, लेकिन स्मॉल लीग में कम ही इन्वेस्ट करिएगा या फिर ना करो तो बेटर रहेगा। अपन वेन्यू की बात करें तो दोस्तों बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, पेसर्स को मदद मिलती है, ओवरकास्ट कंडीशन है, दो मैचों में एक सौ अड़सठ रन का औसत स्कोर निकला है, दो मैचेस में बाईस विकेट निकले हैं जिसमें पेसर्स को पंद्रह और स्पिनरों को सात विकेट मिले हैं दोस्तों। यहाँ पर दोनों टीमों की आप परफॉर्मेंस देख सकते हो और ये मैच जो खेला जा रहा है इंग्लैंड में खेला जा रहा है, सो इंग्लैंड को होम ग्राउंड का एडवांटेज मिला है और दोनों के दोनों मैच इन्होंने ईजिली विन भी करे हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप स्टेट्स देख सकते हो और दोनों मैचेस की परफॉर्मेंस देख सकते हो, किस तरीके से मैचेस गए, कितना क्या स्कोर कार्ड रहा है और किस तरीके से पेसर्स और स्पिनरों ने विकेट यहाँ पर निकाले फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग में। हेड टू हेड के रिकॉर्ड है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करेंगे तो इनकी तरफ से दोस्तों दोनों के दोनों मैच हारे हैं। चार्ली नॉट लास्ट में ओपन करने हैं मेडी डार्के के साथ, हैदर ग्राम आई दोस्तों, इसके अलावा ग्रेस हैरिस है, कर्टनी वेब है और ये इनका playing 11 पिछले मैच का रहा था। फर्स्ट मैच में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए थे, जैसे कि अगर आपको मैं बताऊँ तो यहाँ पर आप देखोगे दोस्तों हैदर ग्राम पहले मैच में पूरे चार ओवर की गेंदबाजी करी, साथ ही साथ दो विकेट भी निकाले और पचास रन भी बनाए, लेकिन दूसरे मैच में इन्होंने एक भी ओवर की गेंदबाजी नहीं करी। ग्रेस हैरिस दोस्तों पहले मैच में बैटिंग ही करने नहीं आई, सारे बैट्समैनों को ऊपर ऊपर बैटिंग भेज दिया, लेकिन खुद ना बैटिंग करने आई ना बॉलिंग करने आई। और दूसरे मैच में तीन ओवर पूरे डाले, तीन ओवर डाले, दो विकेट प्लस सत्रह रन बनाए। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप मेटेली ब्राउन का भी एग्जांपल देख सकते हो, पहले मैच में चार ओवर पूरे करें, एक विकेट निकाला, लेकिन दूसरे मैच में एक भी ओवर करने नहीं आई। ये मैचेस जनरली दोस्तों अनऑफिशियल मैचेस हैं, सो अनऑफिशियल मैचेस में यही होता है कि नए नए प्लेयरों को चांस दिया जाता है, जो प्लेयर को मौका नहीं मिला उसको मौका देने की कोशिश की जाती है। सो इसमें जीत और हार का इतना ज़्यादा वो मैटर नहीं करता है। इस कारण से दोस्तों इन मैचेस में ऐसे ऐसे चीज़ें आपको होती हुई दिखेगी। अभी तक अगर आप देखोगे अमांडा जेड वेलिंगटन इंपॉर्टेंट लग रही है, अच्छी परफॉर्मेंस दी है। कर्टनी सीपल ने बॉलिंग दोनों ओवर में करी है लेकिन विकेट नहीं निकाल पाई। मेगन शट लास्ट मैच में आई लेकिन विकेट लेस गई और कैट पैटरसन ने एक विकेट पिछले मैच में निकाला था। अब इस मैच में दोस्तों अगर आप देख रहे हो तो grand league point of view से हैदर ग्राम लास्ट बॉलिंग नहीं करी थी, इस मैच में कर सकती है। यहाँ पर ग्रेस हैरिस को आप कुछ टीमों में ड्रॉप करने के रिस्क जरूर लीजिएगा क्योंकि ये मोस्टली सिलेक्टेड प्लेयर है और अगर ये फ्लॉप होती है या फिर कुछ नहीं कर पाती है तो ग्रैंड लीग में आपके लगने के चांसेस काफ़ी हाई हो जाएंगे।
कर्टनी वेब को आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों, लास्ट से विकेट लेस गई थी, बट अच्छी प्लेयर है और मैडी डार के इंपॉर्टेंट रह सकती है जीएल पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि जो प्लेयर बेंच से बैठा है अगर ये आते हैं तो इनको दोस्तों आपको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है और लगे तो इनको कैप्टन भी बना सकते हो, क्योंकि ये मैच प्लेयर्स ऐसे हैं जो आपको जीएल इस मैच में ईजिली विन करवा सकते हैं दोस्तों। अमांडा जेड वेलिंगटन मुझे सेफ लग रही है और मुझे लग रहा है कि इस मैच में भी पूरे ओवर आपको करती दिखेंगी। मैटली ब्राउन लास्ट में बॉलिंग नहीं करी थी, सो मोस्टली इस मैच में आपको बॉलिंग करती हुई दिखनी चाहिए दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों तहलिया विल्सन एक मैच में ओपन करने आई थी और एक मैच में आप इनके बैटिंग ऑर्डर देख सकते हो कितना नीचे हुआ था। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस होते हुए आपको इस मैच में वापस से दिख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी सीरीज विन कर चुकी है इंग्लैंड की टीम, तो अब तो चेंजेस डेफिनेटली इस मैच में होगा और अनऑफिशियल मैचेस से रिकॉर्ड नहीं रहता है इनका। सो इस कारण से दोस्तों टीम ऑन एक्सपेरिमेंट करती रहती है। स्क्वायर डिटेल देख लो, यहाँ पर आपको रिसेंट फॉर्म दिख जाएगा और overall T twenty states player के दिख जाएंगे। तहलिया विल्सन दोस्तों अच्छे फॉर्म से गुजर रही हैं, अगर ओपन में या फिर ऊपर बैटिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिल्कुल ले सकते हो। कर्टनी वेब का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है दोस्तों, लास्ट दो मैचेस में कुछ खास कर नहीं पाई, बट ओवरऑल इंपॉर्टेंट पिक ये रहती है। इनका फॉर्म देखोगे दो सौ तक और दो तीन पचास लगा चुकी है, एक थर्टी प्लस भी सीरीज में लगा चुकी है। हैदर ग्राम मस्ट रहती है, स्मॉल लीग खेल रहे हो तो लेके चलना, बट सजेशन ये रहेगा कि स्मॉल लीग में कम इन्वेस्ट करिएगा दोस्तों। मैडी डार्के ओपन कर रही है, एक एडवांटेज इनके पास है और अच्छी बड़ी नॉक खेल सकते हैं, काफ़ी कम लोगों ने लिया है। जीएल में आप इनको ज़रूर लेके चल सकते हो। चार्ली नोट डिफरेंशियल रहेंगी, ग्रैंड लीग में लेके चलिएगा, अच्छी पिक है, फॉर्म भी अच्छा है और बॉलिंग भी कर लेती है दोस्तों। निकोला फाल्तून कम ट्राई करिएगा, मैटली ब्राउन लास्ट से बॉलिंग नहीं करी, इंपॉर्टेंट रह सकती है, ज़रूर लेके चलिएगा। जेड वेलिंगटन विकेट ले ही जाती है दोस्तों, इंपॉर्टेंट रहती है। कर्टनी सीपीएल को ग्रैंड लीग में लेके चलना। कैट पीटरसन ठीक ठाक प्लेयर रहती हैं, बट कई बार ऐसे मैचेस भी चले जाते हैं जिसमें ये इस तरीके से परफॉर्म दे जाती है, तो ग्रैंड लीग में ज़रूर लेके चलिएगा। ग्रेस हैरिस पे रिस्क लीजिएगा, ग्रैंड लीग में अगर खेल रहे हो तो कम टीमों में ट्राई कर सकते हो और कुछ टीमों में कैप्टन भी बना सकते हो। हालांकि प्लेयर बहुत ही अच्छी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो तो कैप्टन के लिए भी शानदार ऑप्शन ये रहती है दोस्तों। ताइला ब्लेमिंग अगर लास्ट टेस्ट में नहीं खेली है, अगर इनको मौका देता है तो ज़रूर ट्राई करना। टेस्ट फ्लिंटॉफ और लॉरेन चिटे, ये तीनों प्लेयर में कोई सी भी प्लेयर आती हैं तो उनको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना और कैप्टन भी आप बना सकते हो इस मैच में उनको। इंग्लैंड का प्रीव्यू देख लो, इंग्लैंड की क्या प्लेइंग इलेवन है। लास्ट दो मैचेस में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुआ, बैटिंग ऑर्डर भी इनका यही रहा है दोस्तों पिछले दो मैचेस से, ठीक है। इसके अलावा इनकी तरफ से जो बेंच प्लेयर बैठे उनको ज़रूर विशेष रूप से ध्यान रखना, जो भी प्लेयर नया आता है उसको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर लेना। ये जो स्कोर कार्ड है और ये जो प्लेइंग इलेवन है लास्ट मैच के प्लेइंग इलेवन है, सो ये ध्यान में रखना। और इसके अलावा अगर कोई नया प्लेयर आता है तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। इनकी तरफ से मेन बॉलर में सारा ग्लैंड, चार्लोट डीन है जो कि मोस्टली पूरा ओवर डालते हुए दिखेंगे और फ्रिया डेविस दोस्तों, और अभी तक परफॉर्मेंस इनकी काफ़ी अच्छी भी रही है, बट हो सकता है टीम इनको रेस्ट देके नए प्लेयरों को मौका मिल सकता है इस मैच में, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, इस चीज़ के लिए आपको तैयार रहना है। ब्राउनी स्मिथ अभी तक बॉलिंग नहीं करी है इन्होंने एक भी मैच में, लेकिन ये बहुत ही अच्छी बॉलर है, विकेट लेके जाती है, स्पिनर है और इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। डेफिनेटली स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड लीग में आप चाहो तो इन पर रिस्क ले सकते हो, बट स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट है। मिया बॉचियर अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है। एलिस कैप्सी लास्ट में फ्लॉप गई है, बट ये अच्छी प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर लेती है। लॉरेन विनफील्ड दोस्तों जनरली ओपन में बैटिंग करती हैं, लास्ट में जीरो पे आउट हुई है, इस मैच में कुछ बड़ा कर सकती है, तो ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई करिएगा इनको। एलिस डेविड रिचर्डसन, इनके बारे में बताऊँ तो दोस्तों थोड़ी सी रिस्की रहती है क्योंकि बैटिंग भी नीचे और बॉलिंग भी पूरे ओवर नहीं करती है। डैनियल गिब्सन को आप ट्राई कर सकते हो, अच्छी बॉलर है, विकेट लेके जाती हैं, ग्रैंड लीग में कैप्टन भी बना सकते हो। इसके अलावा स्क्वाड डिटेल देख लेना दोस्तों, यहाँ पर मैं फिलहाल थोड़ा सा जल्दी जल्दी इन चीज़ों को निकाल रहा हूँ। सभी प्लेयरों के स्टेट्स लिख रखे, बैटिंग मतलब किस टाइप का बॉलर है, किस टाइप का बैट्समैन है, वो भी मेंशन कर रखा है। सो ज़रूर देख लीजिएगा इनके स्टेट्स, और अगर कोई नया प्लेयर आता है तो उसको ज़रूर ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा। मैच रिस्की है, स्मॉल लीग में दोस्तों कम ही इन्वेस्ट करिएगा, ग्रैंड लीग में आप अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हो। अभी दोस्तों स्मॉल लीग की मैं आपको टीम तो बता रहा हूँ, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं रहेगी क्योंकि काफ़ी सारे चेंजेस होंगे। फिर भी आपको एक एग्जांपल के रूप में एक छोटी सी ऐसे ही टीम बता बना के बता रहा हूँ। लॉरेन विनफील्ड सेफ रहेंगी, यहाँ पर आप इनको स्मॉल लीग में लेकर चल सकते हो। यहाँ पर अगर देखोगे, और ये टीम ऐसी बता रहा हूँ कि आप अदर प्लेटफॉर्म पर अगर लगाना चाहो तो बिल्कुल इस टीम को लगा सकते हो। एलिस कैप्सी सेफ रहेंगे दोस्तों, यहाँ पर अगर आप देखोगे मिया बॉचर की फॉर्म अच्छा चल रहा है, इनको मिस नहीं कर सकते। कर्टनी वेब, टहलिया विल्सन, ये केवल बैटिंग करेंगे, और कर्टनी यहाँ पर चार्लोट डीन नोट के साथ आपके पास ये एडवांटेज रहेगा कि ये आपको बॉलिंग भी करती हुई कुछ ओवर की दिख सकती है। सो चार्लोट डीन को प्रीफर कर रहा हूँ मैं। ग्रेस हैरिस, सारा ग्लेन, ये दोनों मस्ट have रहती हैं। हैदर ग्राम भी मस्ट have रहेंगी स्मॉल लीग अगर खेल रहे हो तो। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपको कहोगे चार्लोट डीन मस्ट have रहेंगी, फ्रिया डेविस मस्ट have है, Amanda Jade Wellington must have pick रहेंगी। इसके अलावा ब्राउन स्मिथ बॉलिंग कर सकती हैं, अभी तक नहीं करी बट ओपन कर रही हैं, ये भी एक बहुत बड़ा इनके पास एडवांटेज रहता है। सो स्मॉल लीग की टीम देखोगे इंग्लैंड के फेवर में पूरी टीम जा रही है और अपन ने सारे के सारे मेन मेन प्लेयरों को लेकर टीम बनाई है, बट चेंजेस काफ़ी ज़्यादा होंगे। फिर से सजेस्ट कर रहा हूँ स्मॉल लीग में बहुत कम या फिर ना इन्वेस्ट करो, ग्रैंड लीग में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ये मेरा टीम का प्रीव्यू है, कैप्टन वाइस कैप्टन आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, किसको बनाना चाहो किसको ड्रॉप करना चाहो कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों ये थोड़े से मुझे रिस्की लग रहा है कि बॉलिंग पता नहीं करेंगे या नहीं करेंगे, इसलिए मैं अमांडा जेड वेलिंगटन को आपको सजेस्ट करूँगा कि इनको आप कैप बना सकते हो। Most of the time bowling पूरे ओवर करती हैं। इस मैच का पता नहीं, अनऑफिशियल मैचेस है, बट जनरली दोस्तों पूरे ओवर करेंगी और अच्छी कैप्टन ऑप्शन है, विकेट टेकर बॉलर है सबसे बड़ी बात दोस्तों। इसके अलावा फ्रिया डेविस को आप बना सकते हो, इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। और ग्रैंड लीग में एक प्लेयर को जरूर ट्राई कर लेना, वो है दोस्तों लॉरेन विनफील्ड। लास्ट इसमें जीरो पे आउट हुई है, अच्छी प्लेयर है और बेहतरीन ऑप्शन रहेंगी ग्रैंड लीग में कैप्टन के लिए।